इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन पर घंटी मारिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम आता रहे। मेरे चैनल का नाम है ONLINEVASTUASTROLOGY। मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu और न्यूमरोलॉजी एक्सपर्ट। नमस्कार मित्रों, मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu and numerology expert. आज हम मुकेश अंबानी की कुंडली का विश्लेषण यूट्यूब के माध्यम से लेकर आए हैं। तो मुकेश अंबानी जी का आज हमने डाटा गूगल से निकाला है और उनका date of birth nineteen of April 1957, समय उनका उन्नीस बजकर तिरपन मिनट यानी कि शाम के सात बजकर तिरपन मिनट, और प्लेस ऑफ बर्थ उनका एडन आ रहा है। और इनका जो लगन चार्ट जो आ रहा है वो वृश्चिक स्कॉर्पियन लगन असेंडेंट आ रहा है और राशि इनकी धनु आ रही है और धनु राशि पर शनि की साढ़ेसाती इस समय अंतिम चरण पर चल रही है। और मुकेश अंबानी जी का जो लगन चार्ट में जो ग्रह बैठे हुए हैं वो शनि इनका लगन में बैठा हुआ है, चंद्रमा इनका सेकंड हाउस में धनु राशि में है, राहु इनका ट्वेल्थ हाउस में बैठा हुआ है, जुपिटर इनका टेंथ हाउस में चल रहा है बैठा हुआ है और मंगल जो है इनका सेवन्थ हाउस में बैठा हुआ है। ये लगन चार्ट की बात हो रही है। और बुध, सूर्य, शुक्र, केतु इनका सिक्स्थ हाउस में बैठे हुए हैं लगन चार्ट में। अगर हम चलित कुंडली की बात करें तो चलित कुंडली में इनका जो है राहु बारहवें भाव से मूव होकर इनके लगन में आ गया है, गुरु इनका टेंथ हाउस से मूव होकर इनका लाभ भाव में आ गया है और बुध इनका मूव होकर छठे भाव से केतु के साथ सेवन्थ हाउस में आ गया है और मंगल इनका मूव होकर सेवन्थ हाउस से एट्थ हाउस में आ गया है। शनि इनका मूव हो गया है चलित कुंडली में जो चंद्रमा के साथ सेकंड हाउस में आ गया है। और नवांश कुंडली भी इनकी बहुत स्ट्रांग दिखा रहे हैं क्योंकि शनि इनका सेवन्थ हाउस में स्वयं राशि में कर्क लगन आ रहा है नवांश कुंडली में। शुक्र और राहु इनका ट्वेल्थ हाउस में आ रहा है जो कि हॉस्पिटैलिटी का कारक ग्रह होता है। नव-, नवांश कुंडली में इनकी पत्नी का ज-, से जो इनको फ़ायदा मिल रहा है नीता अंबानी से, वो ड्रास्टिकली बहुत ही ज़बरदस्त मिल रहा है क्योंकि शुक्र राहु की युति ट्वेल्थ हाउस में जो कि लग्जरी चीज़ों का स्वामी माना जाता है शुक्र। देखिए अगर लगन चार्ट की बात करें और इनका जो लगन मंगल है लगन चार्ट का, वो सेवन्थ हाउस में बहुत मजबूती प्रदान कर रहा है क्योंकि अपने ही लगन को देख रहा है और शनि वहाँ पर बैठा हुआ है। मंगल और शनि की समसप्तक दृष्टि भी है। गुरु इनका टेंथ हाउस में एक केंद्र भाव में राजयोग होकर बैठा हुआ है जो कि गुरु की महादशा भी इनकी स्टार्ट हो गई थी 2019 अगस्त में, यानी कि लास्ट ईयर इनकी गुरु की महादशा स्टार्ट हो गई थी और उससे पहले जो इनकी दशा थी वो थी इनकी शनि की महादशा थी, जो शनि की महादशा इनकी ख़त्म हुई। तो गुरु की महादशा जब इनकी 2019 से स्टार्ट हुई है तो इनके जो व्यापार की गतिविधि है और बढ़ बढ़ गई है और ये 2035 तक इनकी बृहस्पति की दशा चल रही है। हालांकि गुरु जो है इनका वक्री होकर सिंह राशि में 29 डिग्री का है, यानी कि गुरु की जो डिग्री है वो काफ़ी कमज़ोर है, 29 डिग्री। गुरु को मजबूत करना चाहिए इनको, क्योंकि व्यापारिक दृष्टि के लिए गुरु की मजबूती होना बहुत ज़रूरी है। हालांकि केंद्र भाव में बैठा हुआ है। और दूसरी बात यह है कि मंगल की दृष्टि भी गुरु पर पड़ रही है चौथे भाव में, तो मंगल उसको और उठा रहा है बृहस्पति को। और छठे भाव में जो इनकी शुक्र और बुध की युति इनकी पड़ रही है, वो भी एक अच्छा साइन है। शुक्र इनका कम्बस्ट है, लेकिन चलित कुंडली में इनका जो है वो बहुत अच्छी पोजीशन में शुक्र आ रहा है, जिसकी वजह से इनके जो राजयोग जो है वो इनकी कुंडली में शुरू से ही चल रहा है। राहु इनका ट्वेल्थ हाउस में तुला राशि में है। देखिए, अगर कुंडली की बात करें तो इनका जो आने वाला टाइम है, क्योंकि गुरु की महादशा चल रही है, गुरु की महादशा इनकी 2035 तक चलेगी और टेंथ हाउस में बैठा हुआ है। और गुरु गुरु टेंथ हाउस में व्यापार को बहुत आगे लेके जाता है, क्योंकि इनके फिफ्थ हाउस का कारक है। इनके जो अब डिसीज़न होंगे बहुत पॉजिटिव होंगे गुरु की वजह से। और जो इन्होंने अब तक इतना माहिरत यानी कि इतनी हाइट ऊंचाई करी है, वो शनि के पीरियड में इनको बहुत अच्छी हाइट मिली थी, क्योंकि शनि लगन में था इनका, जो फोर्थ हाउस का भी इनका लोड है। लेकिन उससे भी पावरफुल टाइम अब गुरु की दशा में इनको मिलने वाला है। गुरु की दशा इनकी फिफ्थ हाउस की दशा है और दूसरी बात सेकंड हाउस की। सेकंड हाउस जो बैंक बैलेंस का धन का होता है, फिफ्थ हाउस आपकी बुद्धि का होता है। बृहस्पति जो टेंथ हाउस में बैठा हुआ है, आपके जो अब डिसीज़न होंगे वो बहुत बड़े बड़े होंगे। और हो सकता है जो आपने ये जो जॉइंट वेंचर और कोलेबोरेशन भी किया गूगल के साथ, ये एक बहुत बड़ा राजयोग मुझे आने वाले टाइम पे दिख रहा है। और इंडिया की जो अनएम्प्लॉयमेंट यूथ पॉपुलेशन है उसको रोज़गार देने में मुकेश अंबानी का आने वाले टाइम पे बहुत बड़ा योगदान होने वाला है। यानी कि इनकी जो एम्प्लॉयमेंट रेशो होगी वो 40 टू 50 परसेंट तक जाएगी, क्योंकि काफ़ी इन इनके जो स्टोर खुलेंगे जगह जगह, इनके व्यापारिक दृष्टियाँ पूरे वर्ल्ड में फैलेंगी, उनसे इनका रुतबा भी बढ़ेगा और इनकी हाइट भी बढ़ेगी। और मुझे लगता है कि आने वाले टाइम पे ये नंबर वन की पोजीशन पर, रिचेस्ट इन द वर्ल्ड, ये पोजीशन पर पहुंचने वाले हैं। और इनका जो जो गुरु में गुरु का समय समाप्त होगा अंतर्दशा में, वो होगा 8 अक्टूबर 2021 को। उसके बाद शनि की इनकी अंतर्दशा लग जाएगी। शनि की अंतर्दशा में ये बहुत हाइट गेन करेंगे, क्योंकि शनि इनका लगन में बैठा हुआ है, फोर्थ हाउस का लॉर्ड है, जो कि प्रॉपर्टियाँ, वाहन और ये सब चीज़ों का People happiness from the peoples, ये सब दिखाता है। और थर्ड हाउस का लॉर्ड यानी कि जो जॉइंट वेंचर आपको मदद मिलेगी फॉरेन से रिलेटेड, क्योंकि शनि की जो अंतर्दशा आएगी उसमें राहु भी आपको सपोर्ट करेगा। राहु ऑलरेडी ट्वेल्थ हाउस में बैठा हुआ है। तो मुझे लगता है कि ये ये जो दशा शुरू होगी आठ अक्टूबर 2021 से, ये जो ग्राफ शुरू होगा अक्टूबर के 2021 से, वो बहुत ही पावरफुल आपका समय शुरू होगा। तब तक आप जो गुरु की दशा में भी आप पूरा सेटअप बना लोगे और अपने बिजनेस प्लान को एग्जीक्यूट करेंगे। देखो बुध और जो आपका शुक्र शुक्र का लक्ष्मी नारायण योग आपके सिक्स हाउस में है, तो मुझे लगता है कम्युनिकेशंस के काम में आप बहुत आगे जाने वाले हैं, क्योंकि ये जो लक्ष्मी नारायण योग छठे भाव में पड़ रहा है आपका, बहुत ही आपको एक आने वाले टाइम पे काफ़ी फ़ायदा देने वाला है। और इनका मोबाइल भी अभी गूगल के साथ मिलकर आ रहा है, जो कि पूरी वर्ल्ड में इनका मोबाइल छाएगा और मोबाइल की डिमांड बहुत उठेगी। इनकी बुकिंग बहुत जल्दी हो जाएगी, मोबाइल आते ही लोग बुकिंग बहुत हाई लेवल पर जाएगी, क्योंकि चलित कुंडली में बुध इनका सेवन्थ हाउस में जो पार्टनरशिप के खाने में दिखा रहा है, क्योंकि बुध आईटी क्षेत्र कम्युनिकेशंस का लॉर्ड होता है। और मुझे लगता है कि अगर इस इस कंपनी में अगर ये वाइफ का भी अगर डायरेक्टरशिप में नाम इंक्लूड करें तो इनको बहुत बड़ा फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि नवांश कुंडली में शनि इनका सेवन्थ हाउस में आ रहा है। तो मुकेश अंबानी जी का जो अब टाइम शुरू हुआ है ये इंडिया के लेवल से भी बहुत पावरफुल है, क्योंकि ये इंडियन इकोनॉमी को बहुत हाई लेकर जाने वाले हैं मुकेश अंबानी जी। और इनका जो इंडियन इकोनॉमी में शेयर रहेगा वो मोर देन फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट इनका शेयर रहेगा। और इनकी मैन्युफैक्चरिंग एक एक लेवल पर नहीं होंगी, कई मल्टीपल लेवल पे ये मैन्युफैक्चरिंग करेंगे। हो सकता है कि ये ऑटोमोबाइल्स में भी अपनी छा, छाप आगे जमाएं, और हो सकता है जियो के नाम से कोई गाड़ियां भी निकले। और ऑटोमोबाइल्स में भी जो बहुत बड़ा ये माइंस के काम में भी बहुत बड़ा हाथ मारने वाले हैं। और पेट्रोलियम और ऑयल में तो इनकी है ही ये छाप, क्योंकि मंगल इनका सेवन्थ हाउस में और इनका बैठा हुआ है, सूर्य उच्च का सिक्स सिक्स हाउस में है। तो इनका जो आने वाला टाइम है बहुत ड्रास्टिकली यूथ एम्प्लॉयमेंट के लिए भी बहुत अच्छा दिखा रहा है, और ये देश की इकोनॉमी को और वर्ल्ड के लेवल को रिप्रेजेंट कर, करने वाले हैं, क्योंकि इनकी जो लगन है स्कॉर्पियन और राशि धनु आपस में दोनों मित्र हैं। राशि भी और इनका लगन जब मित्र हो तो बहुत आगे निकलता है ऐसा इंसान। और जुपिटर की दशा और इनकी राशि भी धनु है, तो जुपिटर इनका राशि से नाइन्थ हाउस में आ रहा है। तो मुकेश अंबानी का बहुत बड़ा टाइम अब शुरू हो चुका है। तो आप मेरी प्रेडिक्शन को ज़रूर ये याद रखना है कि जो इनका अक्टूबर 2021 से जब इनका शनि की अंतर्दशा शुरू होगी तो इन ये बहुत बड़ा यहाँ पर रोल अदा करने वाले हैं। हो सकता है कि कोई बहुत बड़े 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 प्रोजेक्ट जो हैं आयरन और स्टील इंडस्ट्रीज़ में भी इनका रुतबा बढ़े, और ऑटोमोबाइल्स में मुझे आने वाले टाइम पे इनकी बहुत बड़ी छाप दिखती है। तो मुकेश अंबानी जी का जो हमने आज विश्लेषण किया यूट्यूब के माध्यम से, तो आप आपको कैसी लगी ये कैलकुलेशन वीडियो ज़रूर बताइए, ताकि हम और भी आपको इस यूट्यूब के माध्यम से हमारे देश की तरक्की के ऊपर और वर्ल्ड के लेवल के ऊपर प्रेडिक्शनें आपको यूट्यूब के माध्यम से देते रहें, ताकि आपको एक डायरेक्शन मिले कि आपको जॉब का सेक्टर कहाँ कहाँ से खुलने वाला है, हमारी इकोनॉमी कैसे चलने आगे चलने वाली है और वर्ल्ड में जो गूगल का यूएसए का जो कोलैबोरेशन हमारे इंडिया के साथ बने बनेगा आने वाले टाइम पे, वो बहुत बड़ा पावरफुल बनेगा। तो इसके साथ ही हम आपसे आज्ञा लेते हैं। नमस्कार।